नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों, यूपी पुलिस भर्ती एक बड़ी भर्ती यूपी में होने वाली है। ठीक है साथियों, आपको मालूम होना चाहिए क्योंकि एक बड़ी भर्ती है और वैसे भी यूपी में कोई भर्ती बड़ी निकल नहीं रही है। एक भर्ती निकली थी यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू, वो थी साढ़े आठ हज़ार मतलब लेखपाल भर्ती, लेकिन उसमें भी अभी कुछ हो नहीं पाया है, कोर्ट में चल रहा है मामला। तो अगर आप सीरियसली प्रिपेयर्ड हैं इस भर्ती के लिए, मतलब कि पुलिस में ही जाना है, तो आप अभी से तैयारी शुरू कर दो। अब देखो, इस जो छत्तीस हज़ार पुलिस भर्ती नोटिफिकेशन कब तक आएगा, जो मैंने नीचे लिख रखा है, यूपी पुलिस भर्ती नोटिफिकेशन आपका जुलाई तक आ सकता है। अब इसकी कोई गारंटी तो नहीं है कि आ ही जाएगा, लेकिन जुलाई तक आप मान के चलिए डेडलाइन, जुलाई तक आपका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है साथियों, तो अब सबसे बड़ी बात साथियों ये है कि बहुत पहले भी मुहिम चल रही थी कि जो इसमें जो आयु सीमा है, देखो अभी इसके बीच में अंतराल में कोई भर्ती पुलिस की आई तो है नहीं, कोरोना चलने लगा बीच में, तो कोरोना के चक्कर में जो भर्ती नहीं आई उसके लिए इसमें आयु सीमा में छूट चाहते हैं बच्चे। और ये सही बात भी है कि अगर आयु सीमा में छूट नहीं मिलेगी तो वो वैसे ही बाहर हो गए, जो इनकी उम्र थोड़ी ज़्यादा हो गई है, तो आपको दो वर्ष का एक्सटेंशन चाहिए। तो इसके लिए मुहिम चलानी पड़ेगी, जब नोटिफिकेशन आने से पहले तभी कुछ हो सकता है, उसके बाद में कुछ नहीं होगा। ठीक है साथियों, तो अब आपको छूट चाहिए तो इसके लिए मुहिम चलानी पड़ेगी और ये सही बात भी है, छूट देनी भी चाहिए क्योंकि कोरोना काल में सब कुछ बर्बाद हो गया और उसके बाद ना तो भर्ती आई ना कुछ आया। ठीक है साथियों, अब देखो यूपी में कोई भी भर्ती जो हो रही है उसके लिए कोई भी मतलब एजेंसी जो होती है वो तैयार नहीं होती और यूपी पुलिस की भर्ती के लिए विशेषकर तैयार नहीं हो पा रही क्योंकि इसमें धांधली बड़े लेवल पर देखने को मिलती है और यूपी की कोई भी भर्ती हो हर एक भर्ती में धांधली आपको देखने को मिलेगी मिलेगी। तो जो एजेंसी है वो पहले ही हाथ खड़े कर चुकी हैं क्योंकि एजेंसी पे दाग लगता है तो और भी परीक्षा कराने के काबिल नहीं बचती हैं वो। तो इसमें अब जो सुनने में आ रहा है कि कुछ एजेंसियां इसमें तैयार हो गई हैं कि हम इसको टेंडर लेंगे इसका कराने का, यूपी पुलिस की भर्ती का, और आपको बहुत जल्दी फाइनलाइज देखने को मिलेगा, फाइनलाइज होता हुआ दिखाई देगा कि किसी का किसी को टेंडर मिल गया। अब अभी नाम तो डिस्क्लोज ऐसे किसी ने किया नहीं है कि कौन सी किस एजेंसी को टेंडर मिल रहा है, लेकिन हाँ बहुत जल्द आपको ये फाइनलाइज हो जाएगा कि किस एजेंसी को ये टेंडर दिया जा रहा है यूपी पुलिस की भर्ती कराने के लिए, क्योंकि स्कैम बहुत बड़े हुए हैं कि यूपीएसआई में स्कैम हुआ है आपको मालूम ही है, तो इसके चक्कर में कोई एजेंसी लेना नहीं चाहती, लेकिन ले, अब एजेंसियां कुछ तैयार हो गई हैं कि हम इसमें पेपर कराएंगे। तो आपको नॉलेज होनी चाहिए कि अब ये बहुत जल्द आपको फाइनलाइज होता हुआ दिखाई देगा। और मैंने जैसे बताया कि आपका जो ये तुम्हारा नोटिफिकेशन है यूपी पुलिस का, वो जुलाई तक डेडलाइन है, उससे पहले भी आ जाएगा, ऐसी बात नहीं नहीं आ पाएगा, उससे पहले ही आ जाएगा।
और परीक्षा कब तक होगी साथियों? तो परीक्षा को ये मान लो जो मान लो आप दिसंबर 2023 में फाइनल परीक्षा इसकी हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि 2024 के इलेक्शन को देखते हुए सारा कुछ कराएंगे। अगर एजेंसी फाइनल हो जाती है तो आपको जुलाई से पहले आपका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। और आप वाकई में सीरियस हैं कांस्टेबल यूपी पुलिस के लिए लेकर, तो आप तैयारी में जुट जाइए। और सब्जेक्ट वही पुराने हैं, सिलेबस चेंज होगा तो उसका नोटिफिकेशन पहले दिया जाता, कोई सिलेबस इस बार चेंज नहीं होगा, क्योंकि पहले तो ये एजेंसी नहीं मिल रही थी, तो अभी कुछ मिली है तो अब ये फाइनलाइज आपका कराएंगी, मतलब पूरा का पूरा ये एक कोई एजेंसी इसमें से फाइनल हो जाएगी और उसके बाद टेंडर बिड दे दी जाएगी उसको, और फिर उसके बाद सारा कुछ प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। तो एक बड़ी भर्ती है, क्योंकि यूपी में कोई भी भर्ती नहीं आ रही है। हाँ, शिक्षक भर्ती होनी थी बड़ी वाली, लेकिन शिक्षक भर्ती बिल्कुल एकदम गोल हो गई है, शून्य हो गई है, ठीक है। तो शिक्षक भर्ती भी नहीं है, तो अब आपकी यही भर्ती बची हुई है। अगर आप इसकी अच्छी से तैयारी करेंगे तो आप एक कांस्टेबल की जॉब पा सकते हैं, ठीक है साथियों। तो यही थी, और आयु सीमा में छूट अवश्य मिलनी चाहिए, इसके लिए आप प्रयास करो और आपको ये मिल भी जाएगी, ठीक है साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।